कहते हैं पानी की बूंद बूंद अनमोल है धरा पर पानी ही जिन्दगी की निशानी है लेकिन कई इलाके ऐसे हैं जहां पानी की बूंद बूंद के लिए लोगों को मीलो का सफर करना पड़ता है तब जाकर कहीं एक खड़ा पानी मिलता है 36 गड़ की पानी की नगरी का हाल बेहाल है बालोट से पानी कई जिलों में भीजा जाता है बावजद इसकी जलसन साधन विभाग में बैठे लापर वाहों के कारण लोगों को भून भून के लिए तरसना पड़ रहा है बालोट जिले को यदि पूरे प्रदेश में पहचाना जाता है तो पानी के नाम से यहां का जीवन दाइनी तांदूला जलासय जहां का पानी दूर के भिलाई जैसे छेतरों को भी सिंचित करता है और पे जल के लिए भी पानी उपलब्ध कराता है परन्तू यदि धरातल पर यहां आकर देखें तो इस जलासय से निकलने वाले नहरों की सितियां बहत खराब है बालोट जिले में तांदूला जलाशय, गंगरेल जलाशय, गोंदली जलाशय, खरखारा जलाशय में नहरे बहती है नहरों के माध्यम से गुरूर, बालोद, बेमितरा और दुल भिलाई समेथ शहरों, कस्बों, गाउं में पानी की सप्लाई की जाती है नहरों की पानी से सिचाई और पीने का उप्योग भी किया जाता है लेकिन नहरों में गंदगी पसरी हुई है नहर को घास फूस ने जकड रखा है नहरों के आस पास बदबू फैलती रहती है नहरों के पास लोग शराब पीते हैं नहरों में प्लास्टिक और डिस्पोजल की भरमार है कई मरतबा जलसन साधन विभाग से सफाई की अपील की गई विभाग आख मूंद कर बैठा है जलसन साधन विभाग की अधिकारियों का भी गोल माल जवाब देखने को मिला जबके स्थानी प्रशाशन शराब खोरों पर पाबंदी लगाने की बजाए चुपपी साधे हुए है बालुत कलेक्टर जनमेजे महोबे क्या कह रहे हैं सुनिये अब यक तो नल में पानी नी आए हाँ दो बाल्टी तीन बाल्टी पानी आई तन बंद हो जाती चोड़ी होती है नहर वहाँ पे काफी गंदगी थी उनने सफ़ाई करवाई है इसी तरह और भी जगर हम दिखवा रहे हैं यदि ऐसे स्थिती होगी तो भाग इससे कारवाई करेगा पानी को प्रदूसन से बचाने और नहरों को सुरक्षित रखने स्वक्ष रखने किसी तरह का कोई ठोस प्रयास नजर नहीं आ रहा है इटीवी भारत के लिए दान विर्साहू बालोद झालोद